नमस्कार दोस्तों, welcome to 342 education, friends आज का वीडियो रहेगा जिके रिलेटेट्ट तो कुछ important question एंसर जोकि beard and trance में ये question पूछा गया है CUT beard and trance के लिए आप preparation कर रहे हो तो आप के लिए ये वीडियो helpful रहेगा तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को शुरू करते हैं जो भी students चैनल पे नहीं हो चैनल को भी subscribe कर लिज़ेगा यहाँ पर हम आपको important update के साथ हो जुकी है important questions का भी practice कराते हैं तो चलिए देखते हैं यहाँ पर आपका first question रहेगा Which of the following state is largest in terms of population? population के साथ से कौन सो स्टेट जुकी है सबसे बड़ा होगा option में रहेगा महाराष्ट्व, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्या प्रदेश friends यहाँ पर आपका right answer जुकी हो जाएगा उत्तर प्रदेश जुकी होगा population के साथ सबसे बड़ा है एरिया के terms में यहाँ पर हम देखे तो राजस्तन सबसे बड़ा रहेगा ठीक है सबसे बड़ा जुकी राजस्तन होगा और second place में जुकी है मध्या प्रदेश होगा area के terms में बड़ यहाँ पर आपका population का पुछाएगा तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश हो जाएगा ओके उत्तर प्रदेश में जुकी आपका लोक्षभा का सीड होता है दोस्तो 80 सीड है ओके next नेक्स्ट होगा which of the following recommended that multi-purpose school should be introduced in school education system इसमें से कौन से जुकी है कमिटी जुकी है recommend दिये है कि multi-purpose school जो है introduced होना चाहिए school education system में के multi-purpose school का introduction introduced option में रहेगा मुदालेयर कमिशन 1952-53 रामामुर्थी कमिटी 1990 यह पिर national curriculum framework 2005 national policy on education 1968 तो यहां पर हम देखे तो multi-purpose school होना यहां पर introduce introduction करना यह recommendation जो कि दिये है दोस्तों इसका right answer है जो कि मुदालेयर कमिशन ओके मुदालेयर कमिशन का रिकमेंडेशन होगा यह option number यह यहां पर आपका right answer हो जाएगा next question होगा how many articles are there in constitution Indian constitution में इतने articles हैं यहां पर आपका option में रहेगा 395-414 है okay और भी यहां पर आपका option रहेगा 435 and 444 दोस्तों यहां पर आपका right answer रहेगा यहां पर 395 यहां पर आपका सही answer होगा option number यह यहां पर आपका right answer हो जाएगा number of articles नमबर यहां पर आपका पार्स आपको पूछा जाए तो 25 पार्स होगा and schedule यहां पर पूछा जाए तो 12 schedule होगा ठीक है next नेक्स्ट आपका एक question सहेगा दोस्तों which are components of primary sector of Indian economy Indian economy के जुकी है primary sector में यहां पर आपका कौन सा component है option में रहेका agriculture and animal husbandry forestry fishery यह फिर mining and query ओके यहां पर आप देख सेकते हों कि option यहां पर आपका option one option one and two यहां फिर one two three and one two three four तो यहां पर हम देखें दोस्तों primary sector में यहां पर आपका component जो भी होगा यहां पर आपका सारे जो कि हैं सही होगा option number one two three and four तो कि यहां पर आपका डी एंसर सही होगा agriculture animal husbandry forestry fishery mining and query सारे यहां पर आपका primary sector में आ जाएंगा इंडियन एकोनोमी के हिसाब से next next होगा in view of structure में घाले प्लेट्यू इस सिंब्लार इन प्रियाट्टू structure के हिसाब से यहां पर देखें तो में घाले प्लेट्यू जो है किसके साजू की है सेम होगा option में रहेगा सिवालिक अरावली छोटनागपुर यहां पर आपका राइड एंसर जोकी रहेगा में घालेट्यू के साजू की structure के साब से सेम जोकी होगा राइड एंसर है सिवालिक option number a यहां पर आपका राइड एंसर हो जाएगा friends what was the revised fiscal deficit rate fixed for Indian economy in the year 2018-19 2018-19 दोस्तों यहां पर आपका पूछा जया है तो आप देखें कि अपका current affairs related questions रहेगा तो आपको देखना है ठीक है 2023 का ठीक old folded mountain is प्राचिन बलिद परवद कौन सा है option में होगा अरावली रॉपकी एंड इस हिमालेयो राइड अंसर यहां पर आपका हो जाएगा यूकि आरावली mountain जोकी है old folded mountain है option number a यहां पर आपका right answer हो जाएगा ठीक है next next होगा which of the following moment was inspired by henry vivian derogio henry vivian derogio ने निम्हें लिखित किस आंदोलों को प्रेयरणा प्रदान की option में रहेगा young christian moment young bengal moment यह फिर young protestant moment and next होगा यहां पर आपका right answer होगा young bengal moment को जो है inspire किये थी option number b यहां पर आपका सही answer हो जाएगा so next होगा who among us the following invented the email email की कोच निम्हें में से किसने की है option रहेगा वेंट सेफ जैम्स गासलिंग टीम बंडर या फिर रे टामलिंग्शन जोस्तों यहां पर आपका right answer हो जाएगा रे टामलिंग्शन जोकी है email का invented है option number d यहां पर आपका right answer हो जाएगा और नेक्स्ट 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 होगा the theme of fourth international yoga day जुन 2021 2018 वाच तो 2021 का जोकी है योगा डे का जोकी आपका theme पूछा गया है पर दोस्तों यह अपका प्रिवेसर का question होगा तो यहां पर updated वाला आपको फूछा जाएगा तो यहां पर देखे तो आपका theme जोकी रहेगा कि योगा फॉर हुमेनिटी ओके योगा फॉर हुमेंटी जोकी आपका theme है 2022 का योगा फॉर हुमेंटी यह आपको याद रखना है 2022 योगा डे का थीम ठीक हैं next at which of the following conference non-alien policy of India was conceived option में रहेगा यहां पर हम आपको दिखा देते हैं option जो की यहां पर है option रहेगा बंदूंग conference दली conference काहिरो conference या फिर मनीला conference right answer यहां पर आपका जो की रहेगा बंदूंग conference जो की यहां पर आपका सही answer होगा option number a ठीक है next so next होगा in the following which oil region is situated in Gujarat निमने में से कौन सा तेल खेस्तरा गुजराट में स्थित है option में रहेगा बदरपूर, lunage, बाशिन या फिर नहर काटिया right answer यहां पर आपका होगा का lunage, lunage में जो की यहां पर आपका रहेगा oil region गुजराट का ठीक है next next होगा assessment for learning is to assessment for learning क्या है सिखने के लिए आलकन क्या है option में रहेगा प्रोभाइड रेंकिंग तो स्टूडेंस इन दे क्लास या फिर क्रियेड स्ट्रेस अमंग तो स्टूडेंस वी ड़न ओल्ली वांस इन दा होल academic year next एगा improve learning बाय प्रोभाइडिंग ये constructive feedback तो यहां पर हम देखे तो assessment for learning जो कि आपका होता है formatic assessment होगा जो कि आप ड्यूरिंग क्लास में कर सेकते हो ठीक है तो यहां पर हम देखे तो प्रोभाइड रेंकिंग तो यह आपका नहीं रहेगा यह आपका summative में आ जाएगा next आप करहेगा create stress among the students यह भी नहीं रहेगा be done only once in the whole academic year यह भी आपका नहीं होगा दोस्तों यह आपका summative में आ जाएगा option number D यहाँ पर हम देखे तो improve learning by providing a constructive feedback ओके तो यहां पर जो कि आपका यह option number D जो कि है सही होगा formative assessment जो कि आप डियूरिंग क्लास में कर सकते हो क्लास के दोरान तो उसे जो कि क्या होगा students का जोगे आप improve कर सकते हो constructive feedback देखे ओके option number D यहाँ पर आपका right answer हो जाएगा next होगा which of the following is made in context of head of the house the head of the house के साबसे यहाँ पर आपका कौन सा option यहाँ पर आपका council यह head होते हैं okay next आपका रहेगा speaker of लोकुषभा and chairman और राज्योषभा तो यहाँ पर आपका option यहाँ पर आप चूज कर सकते हो कौन सा option यहाँ पर आपका सही होगा head of the house के साबसे तो यहाँ पर हम देखे तो speaker of state legislative assembly आपका state में रहता है state legislative assembly तो यहाँ पर जो कि head होते है speaker यह आपका सही होगा chairman of the state legislative council यह आपका बिधान फरिस्त जो की होगा इनका भी चैर्में होंगे तो यह आपका head होंगे next आप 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 देखे तो speaker of local speaker of local जो कि होते है यही भी head होते है यह नेक्स्ट आपका रहे का chairman अब तो यहां पर आपका सही एंसर हो जाएगा अप्सन नमबर डी 1234 सारे यहां पर आपका हैड अपका हैड आपका हाउस हो जाएंगे ठीक है नेक्स्ट है आपका करहेगा हुण के रिमुब बाय इमपी इम्पीज्मेंट के दोरां ज़ूकी है इनको जुए रिमुब कियाजाता है एप स但 में रहेगा प्रेशिडेन औंके प्रेशिदेंट होता है दोस्तों तो अप्섞 नमबर यह आपका सही हो का यहांपर में एप्षिन में भी देख लेते हैं इसे कि जैसे सफ सुप्रीम कोड जैसे सफ हाइप कोड यह फिर चीफ लेक्षन कमिश्णर तो यहां पर हम देखे तो इंपेजमेंट की दोड़ान जो भी रिमूब क्या जाता है यहां पर आपका प्रेसिडेंड होगे जैसे सफ सुप्रीम क वासर में नहीं होते हैं तो अप्षन में यहां पर हम देके तो यहां पर आपका रहेगा अप्षन नम्र सी होगा 103 होगा तो अप्षPress नमबर सी यहां पर राइड अंसर हो जाएका नेक्स्ट होगा, by which of the following West Nail Virus is transmitted, West Nail Virus जो कि विजानु का संक्रामन निमने में से किसके द्वारा होता है, अप्सन में रहेगा box, scent flies, musquito या फिर black flies, यहाँ पर हम देखें तो West Nail Virus जो कि इसके transmitted होता है, musquito के बज़े से, musquito से जो कि होता है, अप्सन नमबर से यहाँ पर आपका राइडेंसर होगा, मच्छर, ठीक, नेक्स्ट, यहाँ पर जो कि आपका कॉसंस पुछा गया है, what is the annual growth rate of population of इंडी, in इंडिया, during 2001-2011, से लेकर 11 तक जो कि है, annual growth rate कितना रहा है, इंडिया population का, so friends यहाँ पर हम देखें तो, इसका जो कि राइड एंसर होगा, यह 2.14% जो कि इसका annual growth रहा है, okay, नेक्स्ट होगा, National Council of Educational Research and Training, review the NCF 2000, in the light of the report, राश्टर सेक्षिक्स, अनुशंधान और परिशिखन परिश्द ने, NCF 2005 की समिक्षा किस रिपोर्ट के राश्नी में की, अप्शन में रहेका, learning without burden, 1993, kothari commission, 1964, या फिर national policy and education, 1986, नेक्स्ट हेगा, Dr. Radhakishan commission, 1948, इसका जो कि राइड एंसर हो जाएगा, यह, learning without burden, 1993, यहाँ पर आपका सही एंसर हो जाएगा, अप्शन नमबर 8, So, next होगा, which of the following can be associated with महात्पागंधी philosophy, इस मैं से कौन से जो कि है, महात्पागंधी philosophy से जो कि है, associate होंगे, अप्शन में रहेका, नई तालिम, ट्रॉस्टिशिप, सत्याग्रहों, सर्बोदयों, Friends, यहाँ पर हम देखे तो, इसका जो कि राइड़न्सर हो जाएगा, यहाँ पर आपका all of the above, सारे जो कि यहाँ पर आपका रहेगा, जो कि यह, महात्पागंधी philosophy से जो कि associate है, यहाँ पर आपका option जो कि रहेगा, option number D होका, A, B, C, D, सारे जो कि यहाँ पर आपका हो जाएगा, ठीक है, So next होका, mathematics phobia can lead to disinterest in schooling, this has been depicted in which Hindi movie, गणित संबंधी के कारण, पढ़ने लिखने के अरुची पेदा हो सकती है, इसका फिल्मंकन किस फिल्म में हुआ है, Option में रहेगा, तारे जमिन पर, नील बट्टे सन्नाटा, आयम कलाम, यह फिर हिंदी मीडियोम, दोस्तों यहाँ पर हम देखे तो इसका जो कि यहाँ पर आपका राइड अंसर हो जाएगा, नील बट्टे सन्नाटा में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, मैज़फाटिक्स पोविया से रेलेटेट, ओके, तो अप्सन नमबर, यहाँ पर आपका बी राइड होगा, नील बट्टे सन्नाटा, तो नेक्स्ट होगा, दोस्तों यहाँ पर आपका राइड अंसर हो जाएगा, यहाँ पर आपका सही अंसर होगा, आप्सन नमबर बी यह राइड होगा, तो यहाँ पर हम देखे तो टीचिंग आप जग्रोफी के साब से कौन सब परस्पेक्टिब जो की है, यहाँ पर डेफ्लप होना चाहिए, तो यहाँ पर आपका राइड अंसर हो जाएगा, ठीक है, who among the following is a novelist इन में से कौन से जोगी एक novelist है Tony Marishan, Chaitan Bhagat, Mary Oliver या फिर Nell Postman दोस्तों यहाँ पर हम देखे तो इसका जोगी right answer हो जाएगा यह Tony Marishan and Chaitan Bhagat दोनों जोगी novelist होंगे तो यहाँ पर आपका one and two right होगा ठीक है next होगा which of the following is not a classical dance form इन में से कौन से जोगी एक classical dance form नहीं है भारत नाट्यम, मनीपूरी, मोहिनी आट्यम या फिर कुडी आट्यम तो इस तो यहाँ पर हम देखे तो यहाँ पर right answer जोगी होगा कुडी आट्यम जोगी आपका रहेगा classical dance form नहीं होगा ठीक है नेक्स्ट यहाँ पर आपका देखेंगे तो यहाँ पर आपका classical dance form नहीं है कौन से स्टेट के लिए यहाँ पर बता सकते हो मनीपूर रहेगा मनीपूर होगा भारत नाट्यम जोगी आपका रहेगा तामिल नाडू का होगा मोहिनी आट्यम जोगी है जोएगा तजूल मशीर तजूल मशीर जोगी यहाँ पर आपका राइलनसर होगा अप्शन नमबर फूर नेक्स्ट कोशन यहाँ पर हम देखते हैं गिविन बीलो और फूर स्टेट्मेंट चुछ दो मोस्ट एप्रोपियेट तो यहाँ पर हम देखे तो प्शन ओवानर रहे है का sex and gender are both ngoci'Malley decided sex and gender are both socially decided या फिर sex is decided socially, gender is decided biomunically अप्शन नमबर four होगा sex is decided biological दोस्तों यहां पर आपका यहां पर आपका यहां पर आपका सही है यानि कि अप्शन नमबर यहां पर आपका राइड एंसर हो जाएगा तो दोस्तों next question होगा mass list 1 with list 2 तो list 1 में यहां पर फ़ीuk authors का नाम है and list 2 में यहां पर आपका books का नाम होगा तो यहां पर आपको correct option देखना है author में यहां चोकी होँगे Aristotle Karl Marx Russo, J.S. Mill and books में जोगई politics the communist manifesto the social contract and on liberty ओके तो यहां पर हम देखे तो इसका जो की अंसर होगा दोस्तों Aristotle यहां पर आपका बोक्स का जो की नाम होगा politics इनके author जो की होंगे and Karl Marx का जो की बोक्स होगा यहां पर हम देखे तो यहां पर रहेगा answer जो की the communist manifesto तो यहां पर हम देखे तो यहां पर हम देखे तो यहां पर आपका option नमबर तू जो की है राइड अंसर हो जाएगा दोस्तों ओके तो नेक्स्ट होगा अनुस्का संकर इस यह वाल्ड रिनोड डेस्ट प्लियर अनुस्का संकर डेस्ट की विश्व प्रसिद्ध बाजक है आप समने रहेगा सितार संतूर सहनाई या फिस सरंगे दोस्तों यहा पर आपका राइड है जो कि नागलान स्टेट का यहां पर मैंशन होना चाहिए अप्सन नमबर वान जो कि आपका राइड अंसर हो जाएगा ठीक है next क्योंकि मैं लेट की हूँ मुझे पढ़ा है इचे पौम भाइखेब दढा हैं उन्वाप क्योंकि मैं लट की हूँ मुझे पढ़ा है तो यहां पर कौनसा इंडैन feminist का है ये option में रहेगा उर्वसी बुटालिया साभित्री बाइपूले अम्रीता प्रितम या फिर कमला भासिन तो दोस्तों यहां पर राइड एंसर रहे गई है कमला भासिन option no.4 यहां पर आपका राइड एंसर हो जाएगा को इस दा आथर अप दा बुक नेशनालिजम नेशनालिजम बुक का जुकि है आथर कौन है एमके गांधी रविंद्र नाथ टागुर स्वामी बीवेकनन या फिर मुहमाद इक्वाल राइड एंसर यहां पर आपका रहे गई हो कि आप्सन नंबर टू होगा जुकि रविंद्र नाथ टेगुर ओके तो नेक्स्ट होगा विच अप्ड़ फॉल्वेंग इस इंकरेक्ट्ली मेच फर दर नेशनालिस निश्यपफर और रिजियन वर इट वास बिंग सर्कुलेटर तो आप्सन में रहे का दा अम्रेज बाजर पत्रिका बेंगल दा इंदू प्रकास बंबे दा कोहिनूर बिहार या फिर दा हिंदू मद्रास तो दोस्तों यहां पर हम देखें तो कौन सो जोकी है इनकरेक्ट्ली मेच होगा ठीक है तो राइड एंसर जोकी हाँ पर आपका रहेगा दोस्तों आप्सन नंबर जोकि आप का छी होगा जो कि दख कोही नूर बिहार यह आपका इनकरेक्ट की मैच है ठीक है तो नेक्स्ट होगा विंग सब फायर इचन ऑटो बाइग्राफी ऑफ विंग सब फायर जो की ऑटो बाइग्राफी है यहां पर आप्शन मैं से किसका है एपीज अब्दुल कलम हमीज भाबा बिक्रम सरावाई सिभी रमण प्राइड एंसर यहां पर आपका रहेगा जो की एपीज अब्दुल कलम जिका है विंग सब फायर ओके फोईच अब्दा फॉलेंग आथर्स बोक्स हैच ओन्द फेमस जन निवबरी मेडल यहां पर कौन सा आथर्स का जो की बोक को जो है बह पर आपका रहेगा धन गोपल मुखार जी जो की इप बूक का अथर होंगे जो भी बूक को यहां पर मिला है जन निवबरी मेडल ठीक है तो अपसर नंबर सी यहां पर आपका राइड एंसर हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट होगा which of the following book was written by famous writer आरके नरायन इसमें से कौन सा जो की बूक रहेगा जो की आरके नरायन की द्वारा लिखा गया था अपसन मा रहेका ए डग फौर मालकूडी तो इंग्लिश टीचर गकायट एंड रिज्ज़ फ्रेंड क्या थाइम स्ट ओप एट मालकूडी तो यहां पर जो की राइट असर होगा दोस्तों तो इंग्लिश टीचर अपसन नंबर सी जो की है राइट अश़् हो जाएगा नेक्स्ट होगा धन गौपल मुखार जी इस famous writer has owned which of the following awards धन गौपल मुखार जी की famous writer है तो उनको जो है कौन सा जुकी है यहाँ पर एवर्ड मिला है नोबेल पीस प्राइस जन नियूबरी मेडल ग्यानफीड एवर्ड एफिल पुल्टिजर प्राइस राइड एणसर यहां पर अपका रहेगा जन नीयूबरी मेडल option number भी हाँ पर आपके राइड उनसर हो अधिन नेक्स्ट होगा लेट पंडित सिब कुमार सर्मा वाच एडेस्ट प्लेयर, पंडित सिब कुमार सर्मा जुकी है, वो कौन से प्लीयर है, यहां पर हम देखे तो, संटूर, सीता, वीना या फिर, कामबोज, यहां पर आपका रहेगा, संटूर, ओके, अपसन नंबर, यहां पर आपके रैट होगा नेक्स्ट कीसमें लिखे हैं अपिस अब्द स्टोरी ना रहा है आको यहाँ यहाँ पर यहां पर आपका राइड एंसर होगा option number a कि next question है पर हम देखेंगे who is the author the discovery of India the discovery of India का author कौन हैं तो यहां पर आपका राइड एंसर जो कि रहेगा जवाहलल नेहरू okay option number b जो कि हाँ पर आपका राइड होगा next होगा which of the following it's an example of oral teaching learning resource इसमें से कौन से एक ओर टीचिंग learning resource होगा magazine museum डिडिल या फिर old tickets ओके तो यहां पर आपका राइड एंसर जो कि रहेगा दोस्तों डिल जो कि हाँ पर आपका से एंसर होगा पहल यहां जो कि एक ओर टीचिंग learning resource होगा option number c नेक्स्ट होगा पंडित बिर्जु महराज वाचे पंडित बिर्जु महराज कौन थे यहां पर हम देखे तो option में रहेका कथक डेंसर सीतर प्लेयर तबला प्लेयर या फिर ओडिसी डेंसर पंडित बिर्जु महराज वाचे रहेंगे दोस्तों यह कथक डेंसर यहां पर आपका option number a जो कि राइट एंसर हो जाएगा next होगा which among the following is dance form of odysha odysha का कंसा एक dance form होगा सत्रिया बुडिया नित्या या फिर कथक यहां पर आपका रहेगा दोस्तों यह छो जो कि एक dance form है odysha का classical dance होगा next होगा who is the author of गीत गोबिंदव गीत गोबिंदव का लेखा कोन है राइट एंसर यहां पर आपका रहेगा दोस्तों कालिदास ठीक है option number b तो नेक्स्ट होगा who is the author of गीत गोबिंदव गीत गोबिंदव की लेखा कोन है option में रहेगा जोयदेब कालिदास सूर्दास या फिर पाणिने राइट एंसर होगा जोयदेब option number a यहां पर आपका राइट एंसर हो जाएगा नेक्स्ट होगा universal language of the map can be understood by the YouTube तो एक map को समझने का जो कि उसका universal language क्यों होगा option में रहेगा sketches and numerals thematic maps conventional symbols या फिर alphabets and numerals तो दोस्तों यहां पर आपका राइट एंसर जो की रहेगा यह conventional symbols से जो की यहां पर एक universal language होगा symbols जो की आप सभी के लिए यह useful होगा समझने का मैप को तो यहां पर आइट एंसर होगा convention symbols next question यहां पर आप रहेगा तो दोस्तों यहां पर हम सारे questions को discuss कर लिए है जो कि यहां पर आपका बीएड में फूशा जा था तो आज का वीडियो में इतना है था फ्रेंट्स आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर लेज़ेगा एंड चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेज़ेगा तो थैंक यू फ्रेंट्स थैंक यू पर वाचिए